Hello friends, welcome to the coaching class of RPCC rock. उम्मीद है अभी तक के आपने सारे Video Lecture Aptitude के बहुत अच्छे से देखा होगा। सारे वीडियोस आप लाइक कर रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, प्रैक्टिस भी कर रहे हैं और डे बाय डे आपकी इम्प्रूवमेंट भी हो रही है। हर Video Lecture में आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिल रहा है, ये मैं अज्यूम कर रहा हूँ। और आप लोग भी मेहनत कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं। आर एस अग्रवाल बुक में से और प्रॉब्लम आप बनाइए, ठीक है, या फिर गेट की कोई बुक मेड इजी की, या फिर गेट, गेट एकेडमी की, या फिर जीके पब्लिकेशन की कोई भी बुक में से आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। या फिर आपको गूगल पे भी बहुत सारे प्रॉब्लम मिल जाएंगे, अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे Number System तो आपको बहुत सारे। वैसे जितने गणित मैं करा रहा हूँ उतने सफिशिएंट है। आप मेरे से कनेक्ट रहिए व्हाट्सअप पे, मैं स्टेटस पे रोज़ चार से पाँच नए क्वेश्चन रखता हूँ। पहले मैं आपको ट्राई करने के लिए मौका देता हूँ, फिर मैं Video Lecture में सॉल्व करके देता हूँ। ये गणित मैंने स्टेटस पे रखा था सॉल्व करने के लिए। What will be the maximum sum of 44, 42, 40, 38 से लेकर 0 तक, दो दो से डिक्रीमेंट हो रहा है। अगर आप गौर कर रहे हैं तो पहला नंबर है 44, उसके बाद है नेक्स्ट नंबर 42, उसके बाद है 40, फिर 38, फिर 36, फिर 34, ऐसे दो दो से कम होके फिर 2, फिर 0, ऐसे जा रहा है। तो इनकी सम कितनी आएंगी? तो सम के रिलेटेड आपने एक फार्मूला सीखा है, आपको पता होगा, ये मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूँ, ये बचपन से सीखते आ रहे हैं अपन। 1 2 3 4 5 6 7, ऐसे अगर एन नंबर्स है तो इनका सम का फार्मूला होता है n into n plus one by two. ये फार्मूला आप सभी लोग पढ़े हैं, जैसे 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5, इनकी सम होना। तो कितने नंबर्स है? 5, तो एन की वैल्यू 5 है, 5 नंबर है, 1 2 3 4 5, तो five, five plus one six, ये टू वन जा, ये थ्री जा, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन। क्या इसकी सम 15 है? यस। 1 प्लस 2 3, 3 प्लस 3 6, 6 प्लस 4 10, 10 प्लस 5 15। तो ये मैंने इसलिए बताया कि आपका फार्मूले के प्रति भरोसा बने, इस वजह से ये बात मैंने बताई। फिर आप बोलेंगे सर लेकिन ये जो कंसेप्ट है, ये जो नंबर है 1 फिर 2 फिर 3 फिर 4, ये तो मतलब इसमें गैप नहीं है, ये हमारे जो नंबर है ये सीक्वेंशियल है, 1 2 3, 1 के बाद 2 आता, 2 के बाद 3। तो यहाँ पे लेकिन बात अलग है, 44, 42, 40, कोई बात अलग नहीं है। इसको आप सीधे से लिखेंगे 0 2 4 6 ऐसे लेकर 36, 38, 40, 42, 44। तो इसमें से आप क्या कीजिए, आपको इसका सम चाहिए तो इसमें से आप है ना 2 को कॉमन ले लीजिए। तो इसमें से अगर आप 2 कॉमन ले लेंगे, 0 अपॉन एनीथिंग is 0, फिर टू डिवाइड बाय टू तो one, four divide by two two, six divide by two three, ठीक है। तो forty four divide by two, forty divide by two twenty, forty two divide by twenty one twenty two, ठीक है। तो ये कितने नंबर्स का सम है, ट्वेंटी टू, एन की वैल्यू ट्वेंटी टू। तो अब आप इसको ये फार्मूला अप्लाई कीजिए, ये टू रहेंगे ही, एन की वैल्यू ट्वेंटी टू है, वन से जैसे हमने पांच नंबर तक मैंने अभी बताया था, तो एन की वैल्यू पांच, तो ये कहाँ तक है, बाईस तक, तो एन की वैल्यू बाईस पकड़िए, तो बाईस, फिर एन प्लस वन, बाईस प्लस वन तेईस डिवाइड बाय टू, ये टू टू कट गया। अब ये बाईस इंटू तेईस कीजिए, कैसे करेंगे, मैंने आपको पढ़ाया था शॉर्टकट ट्रिक्स कैसे करनी है अपने को। अपन क्या करेंगे, ट्वेंटी टू को लिखेंगे ट्वेंटी प्लस टू, तो twenty three into two forty six सबको बताया, तो ट्वेंटी थ्री इंटू ट्वेंटी चार सौ साठ, twenty three into forty six, चार सौ साठ में छियालीस ऐड कीजिए, चार सौ साठ और चालीस पाँच सौ और ये छः। आपको कैल्सी नहीं चलाना है फ्रेंड, ओरली कैलकुलेशंस करने हैं, सब आपको मन में करना है, ओरली करना है, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा पाँच सौ छः। तो आपको zero two four six eight ten ऐसे फोर्टी फोर तक नंबर दिए थे, तो हमने क्या किया, टू को कॉमन ले लिया, तो फिर क्या बन गया, zero one two three four, ये सीक्वेंस में नंबर बन गए बाईस तक के। तो इनका सम हमको मालूम है ये formula N into N plus one, तो एन की वैल्यू ट्वेंटी टू, तो बाईस, बाईस प्लस एक तेईस डिवाइड बाय टू, तो टू टू वो कट गया, बाईस इंटू तेईस कर दीजिए, आंसर पाँच सौ छः आ जाएगा। तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अभी आपने सीखा इस प्रकार के आप गणित करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और तो अच्छा होएगा। अगर आप डायरेक्टली एग्जाम में ये गणित देख रहे हैं, आपकी कोई प्रैक्टिस नहीं है, तो फिर आपको दिक्कत जाएंगी। आज हम ऐसे बहुत सारे मजेदार गणित लेंगे, ये तो जस्ट पहला ही गणित है, आपको बहुत अलग-अलग वेराइटी के गणित मिलेंगे। मतलब मैं कहाँ कहाँ से आपके लिए क्वेश्चन निकाल के आ रहा, कौन से गेट के पेपर में से, कहाँ से, मतलब ये जबरदस्त कलेक्शन होने वाला है आपके पास, मतलब ट्रिमेंडस मजा आने वाला है आपको। ऐसा नहीं है कि भाई एकदम चिल्लर चालर। अब ये भी हमने देखा था thirty seven one by two percent of rupees forty eight, तो ये जब दिया, ये एकदम पांचट क्वेश्चन था, लेकिन बहुत लोगों ने इसको बहुत ट्रिकी बना के सॉल्व किया। तो इसको कैसे सॉल्व करते पहले आप ये समझिए, ए बी बाय सी को, तो ये ए इंटू सी करते हैं, फिर इसमें प्लस बी करते हैं और ये पूरे अपॉन में सी आता है। तो पहले ये इसको सॉल्व करने का है, thirty seven into two, thirty seven का डबल चौहत्तर, चौहत्तर प्लस एक पचहत्तर, thirty seven into two plus one divide by two, तो ये हो जाएगा seventy five by two. Thirty seven into two चौहत्तर, चौहत्तर प्लस एक पचहत्तर, तो seventy five by two percent of forty eight. जब भी परसेंट आता है तो आपको अपॉन में हंड्रेड लगाने का है, ठीक है। और आपको पता है, मैंने इससे पहले के वीडियो लेक्चर में बताया, आपने देखा होगा, तो ये सेवेंटी फाइव बाय हंड्रेड बोले तो थ्री बाय फोर, पच्चीस तीन जा पचहत्तर, पच्चीस चार जा हंड्रेड, और ये टू वन जा ये चौबीस, फोर वन जा ये सिक्स जा, तो ये थ्री इंटू सिक्स एटीन।
ठीक है, जैसे यहाँ पे आया ये सा-, साढ़े सैंतीस परसेंट, जैसे हम ढाई को लिखते हैं फाइव बाय टू, ठीक है, वैसे ही साढ़े सैंतीस को आप लिख सकते हैं पचहत्तर बाय दो, तो साढ़े सैंतीस ही होता है। तो सा-, पचहत्तर बाय दो प्रतिशत ऑफ फोर्टी एट, तो ये फोर्टी एट का आधा हो जाएगा चौबीस, मतलब पचहत्तर परसेंट ऑफ चौबीस, पचहत्तर परसेंट ऑफ चौबीस, ठीक है। तो इसी का मैंने उल्टा बताया था आपको, चौबीस परसेंट ऑफ पचहत्तर, मैंने बताया था A percent of B is equal to B percent of A, ये मैं आपको ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो लेक्चर में समझा चुका हूं। <coughs> तो आप 75% ऑफ 24 बोलो या 24% ऑफ 75 बोलो, मतलब 75 का 24%, 75 का 10% साढ़े सात, तो 20% 15, डबल इसका साढ़े सात का 15, और 4% 3, तो 15 प्लस 3 18 इज द आंसर। तो आप ओरली सॉल्व कर सकते हैं कि भाई पचहत्तर बाय दो मतलब three by four percent of forty eight, पचहत्तर प्रतिशत मतलब थ्री बाय फोर होता है, तो forty eight into three by four, four six जा ट्वेंटी फोर, ओ, सॉरी ट्वेंटी फोर, तो फोर सिक्स जा twenty four, six into three eighteen. आप बोलेंगे सर ट्वेंटी फोर क्यों लिया, फोर्टी एट है ना, नहीं तो पचहत्तर बाय दो है तो टू वन जा ये ट्वेंटी फोर जा, तो seventy five percent of twenty four, okay, तो सेवेंटी फाइव परसेंट कितना होता है फ्रैक्शन में, उसको क्या लिखते हैं अपन, सेवेंटी फाइव परसेंट को थ्री बाय फोर। किसी भी नंबर का आपको अगर सेवेंटी फाइव परसेंट बोला तो आप उसको थ्री बाय फोर से मल्टीप्लाई करना। किसी भी नंबर का अगर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट बोला तो आप उसको थ्री बाय फोर से मल्टीप्लाई करना। जैसे आपको बोला गया कि 160 का सेवेंटी फाइव परसेंट बताओ, कुछ भी नहीं करना, थ्री बाय फोर से आपको फ्रैक्शन फॉर्म पता है, सेवेंटी फाइव परसेंट तो थ्री बाय फोर, तो फोर वन जा ये चालीस जा, चालीस इंटू तीन एक सौ बीस, तो एक सौ साठ का पचहत्तर प्रतिशत एक सौ बीस होता है। आपको उस समय ये करने की जरूरत नहीं है कि 160 का 10% 16 होएगा, फिर 16 इंटू सात, फिर उसका आधा 8 ऐड करो, उतना नहीं, डायरेक्ट थ्री बाय फोर से मल्टीप्लाई करो, विद इन ए सेकंड सॉल्व हो जाएगा। तो बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन था ये भी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन था if X percent of Y plus Y percent of X, तो इसका आंसर आप डायरेक्ट मार्क कर सकते हैं टू परसेंट ऑफ एक्स, क्योंकि बताया था A A percent of B is equal to B percent of A, तो X percent of Y is equal to Y percent of X, तो यहाँ पे भी आप इसको एक्स परसेंट ऑफ वाई लिख सकते, तो same term plus same term twice, तो ये two percent of X Y हो जाएगा, ठीक है।
ये ऑलरेडी मैं आपको प्रीवियस Video Lecture में बता चुका हूं, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन ये दिया था कि ध्यान दीजिए क्वेश्चन पे, if n is even, n जो रहेगा वो इवन नंबर रहेगा, तो six to the power n minus one कैसे डिवाइड होगा। तो ऐसे क्वेश्चन के लिए कोई फार्मूला नहीं रहता, आपको हिट एंड ट्राई मेथड लगानी है। आपको पता है सबसे छोटा इवन नंबर कौन सा है, टू, तो आप एन की वैल्यू टू रखिए, तो सिक्स स्क्वायर माइनस वन, तो सिक्स का square thirty six, thirty six minus one thirty five, तो थर्टी फाइव किससे डिविजिबल है, क्योंकि वो बोल रहा है कि इसमें आप एन की वैल्यू कोई भी इवन रखेंगे तो वो डिविजिबल होगा। तो आपको पता है थर्टी फाइव सिक्स से डिविजिबल नहीं होता, थर्टी से डिविजिबल नहीं होता, डिविजिबल मतलब रिमाइंडर जीरो आने को ना, तो थर्टी फाइव थर्टी फाइव से डिविजिबल होगा, थर्टी सेवन से भी नहीं होगा। तो इसका आंसर आप विद इन ए सेकंड मार्क कर सकते थर्टी फाइव। अब कुछ लोग बोलते हैं सर आपने ऐसे गणित नहीं पढ़ा है। अरे कैसे पढ़ाएंगे, इसमें कोई लॉजिक ही नहीं है, जस्ट आपको कॉमन सेंस लगाना है। आपको एक नंबर दिया उसने six to the power n minus one, और वो बोल रहा है कि एन की वैल्यू इवन रहेंगी, तो कोई भी इवन वैल्यू रख दो, कोई भी रखो, तो सबसे छोटी इवन वैल्यू ही रखना, छोटा नंबर ही सॉल्व करना कभी भी। तो इवन नंबर सबसे छोटा हो जाएगा टू। देखिए यहाँ पे आप इवन नंबर जीरो नहीं ले सकते, ठीक है, कुछ लोग बोलते हैं नहीं, हम लोग है ना फ्रेंड्स नेचुरल नंबर की बात कर रहे हैं। याद रखना नेचुरल नंबर जो शुरू होते हैं ना वो वन टू एन रहते हैं, बाय डिफॉल्ट जो पदवी रहती है वो नेचुरल नंबर रहती है। हम होल नंबर नहीं बोल रहे, होल नंबर और नेचुरल नंबर में यही फर्क है। Whole number one to N होता है और natural number one to N होता है, और whole number zero one two three to N होता है। तो हम नेचुरल नंबर की बात कर रहे हैं तो उसमें जीरो नहीं आता कभी भी, ठीक है। तो कुछ लोग बोलेंगे सर एन की मिनिमम वैल्यू इवन तो जीरो होती है, नहीं, एन की मिनिमम नेचुरल नंबर की वैल्यू होती है टू, ठीक है। तो six square thirty six, thirty six minus one thirty five, तो थर्टी फाइव आपका थर्टी फाइव से डिविजिबल होगा। अब हम बहुत ही मजेदार क्वेश्चन लेने वाले हैं। इस प्रकार का क्वेश्चन आपने बहुत बार देखा होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये सॉल्व करते नहीं जमता, क्योंकि यहां पे अपने को लगाना पड़ता है रैशनलाइजेशन का लॉजिक। रैशनलाइजेशन मतलब क्या होता है, जो टर्म डिनोमिनेटर में है उसको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करो विथ अपोजिट साइन, तो प्लस का अपोजिट होता है माइनस। तो अभी आपको पूछा है one upon root one plus root two plus one upon root two plus root three plus one upon root three plus root four plus ऐसे सो ऑन चलता है root eighty plus root eighty one. तो इसका आंसर क्या आएगा? तो आप लोग यहाँ पे रैशनलाइजेशन का लॉजिक लगाएंगे, यहाँ पे आप लोग रैशनलाइजेशन का लॉजिक लगाएंगे, यहाँ पे आप लोग रैशनलाइजेशन का लॉजिक लगाएंगे। रैशनलाइज करते वक्त टर्म यही रहती, इसको बोलेंगे टर्म। ये जो ब्रैकेट है ना, इसको अपन गावरानी भाषा में बोलेंगे टर्म। क्या बोलेंगे? टर्म। तो रैशनलाइज करते वक्त टर्म यही रहती, बीच का साइन अपोजिट, तो प्लस का अपोजिट माइनस, तो root one minus root two से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे ताकि उसका ओरिजिनल मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए दोस्तों।
तो मैंने इसको root one minus root two से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया तो मीनिंग चेंज हुआ क्या? नहीं, ये सेम टर्म सेम टर्म कट गई, तो one upon root one plus root two ही बचा। वैसे ही यहाँ पे करेंगे तो रैशनलाइज करते वक्त टर्म यही रहती, बीच का साइन अपोजिट, तो इसको root two minus root three से मल्टीप्लाई करेंगे, किधर? न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में, और root two plus root three as it is. फिर इधर भी अपन रैशनलाइज करेंगे, रैशनलाइज करते वक्त टर्म यही रहेंगी, बीच का साइन अपोजिट, ठीक है, तो प्लस का अपोजिट माइनस, तो root three minus root four से इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। ओके फ्रेंड, इसको क्या बोलते हैं? रैशनलाइजेशन। और एक बार करेंगे तो root four minus root five, तो root four minus root five और ये root four plus root five, ऐसा लेकर चलेगा तो root eighty minus root eighty one, ठीक है, root eighty minus root eighty one और ये root eighty plus root eighty one. तो उम्मीद है आपको ये पहली स्टेप समझी होंगी। पहली स्टेप आपको रैशनलाइज करना है, रैशनलाइज करते वक्त टर्म यही रहेंगी, मिडल साइन अपोजिट। तो आपने root one minus root two से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, इधर root two minus root three से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, इधर root three minus root four से ऊपर नीचे और एक टर्म ले लिया, इसके बाद वाली term one upon root four plus root five, तो root four minus root five से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, ठीक है, यस। अब आपको पता है ये formula A minus B A plus B, तो ये होता है A square minus B square. तो ए की वैल्यू है root one minus root two, A minus B और ए प्लस बी, तो क्या होगा? A square minus B square. ध्यान दीजिए, ये root one minus root two और ये root one plus root two, मैं कमजोर लोगों के लिए लिख रहा हूं, A minus B A plus B, A की वैल्यू रूट वन है तो ए स्क्वायर रूट वन का स्क्वायर, तो जब भी रूट वन का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर और रूट कट जाएगा, क्योंकि स्क्वायर रूट बोले तो पावर वन बाय टू और स्क्वायर बोले तो पावर टू, टू टू कट जाएगा। तो रूट वन का square one minus root two का स्क्वायर टू, तो one minus two minus one आएगा। मतलब डिनोमिनेटर में यहाँ पे हर जगह आपको माइनस वन मिलने वाला है, ठीक है फ्रेंड्स, डिनोमिनेटर में हर जगह आपको माइनस वन मिलेगा। तो root one minus root two, देखिए फ्रेंड हमने रैशनलाइज किया, अब नेक्स्ट स्टेप फार्मूला लगाएँगे A minus B A plus B, तो A square minus B square, तो रूट वन का स्क्वायर वन, रूट टू का square two, one minus two minus one, तो ये पूरे डिनोमिनेटर का आंसर माइनस वन आएगा। इधर भी देखिए A minus B A plus B, तो root two minus root three, root two plus root three, तो रूट टू का स्क्वायर टू, रूट थ्री का square three, two minus three minus one, इधर three minus four minus one.
तो पहली स्टेप हमने रैशनलाइजेशन किया। जैसे अगर one upon A plus B है तो उसको हम ए माइनस बी से रैशनलाइज करते हैं। रैशनलाइज करते वक्त टर्म यही रहती है, सिर्फ मिडल साइन अपोजिट, प्लस का अपोजिट माइनस रहता। उसके बाद सेकंड स्टेप हमने जस्ट ये फार्मूला लगाया, A minus B A plus B, तो A square minus B square होता है। तो अंडर रूट वन का square one, under root two का square two, one minus two minus one, root two का स्क्वायर टू, रूट थ्री का square three, two minus three minus one, root three का स्क्वायर थ्री, रूट फोर का square four, three minus four minus one, root eighty का square eighty minus root eighty one का square eighty one, eighty minus eighty one minus one, तो सबके अपॉन में माइनस वन आने वाला है। तो root one minus root two upon minus one plus root two minus root three upon minus one, सबके अपॉन में माइनस वन आएगा। Root three minus root four upon minus one. मैं ज़्यादा टर्म इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि आपको समझ में आना चाहिए। Root four minus root five upon minus one and so on, root eighty minus root eighty one upon minus one. ठीक है, फिर आपको पता है अगर ए माइनस बी और ये माइनस साइन है तो माइनस से मल्टीप्लाई किया तो ये माइनस की चीज होती प्लस और प्लस की चीज होती माइनस। जब भी हम माइनस से अगर ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस की चीज प्लस होंगी और प्लस की चीज माइनस। जैसे ये माइनस से अगर मैंने इसको मल्टीप्लाई किया तो ये माइनस की चीज प्लस, प्लस की चीज माइनस, तो ये हो जाएगा root two minus root one. Okay, फिर ये भी माइनस साइन है, माइनस साइन से अगर ब्रैकेट को मल्टीप्लाई किया तो माइनस की चीज प्लस, प्लस की चीज माइनस, तो root three minus root two. Minus से मल्टीप्लाई किया तो माइनस की चीज प्लस और प्लस की चीज माइनस। ए माइनस बी को माइनस से मल्टीप्लाई किया तो बी माइनस ए हो जाता, तो root four minus root three, फिर root five minus root four, ऐसे करते करते root eighty one minus root eighty. ठीक है, फिर आप देखेंगे ये प्लस रूट टू, ये माइनस रूट टू कैंसल, ये प्लस रूट थ्री, ये माइनस रूट थ्री कैंसल, ये प्लस रूट फोर, ये माइनस रूट फोर कैंसल, ऐसे करके रूट फाइव और माइनस रूट फाइव कैंसल, तो सिर्फ दो ही टर्म यहाँ पे बचेंगी, root eighty one minus one. तो रूट एटी वन बोले तो नाइन होगा, nine minus one eight, eight is the answer. देखिए फ्रेंड, हर एक चीज दो बार आएंगी, सिर्फ पहली वाली चीज देखिए वन टू, फिर टू थ्री, फिर थ्री फोर, फिर फोर फाइव, फिर फाइव सिक्स, फिर सिक्स सेवन। सिर्फ जो पहली चीज है वो एक बार आएंगी और जो लास्ट वाली चीज है वो एक बार आएंगी।
Root seventy nine minus root eighty, समझ रहे? फिर root eighty minus root eighty one, ऐसे। तो हर एक चीज दो बार आएँगी, सिर्फ पहली वाली और आखिरी वाली चीज एक बार आएगी। तो सारी की सारी टर्म कैंसिल होंगी, एक पहली वाली चीज बचेगी और एक आखिरी वाली चीज बचेगी। तो root eighty one minus root one, तो रूट वन बोले तो वन ही होता, रूट एटी वन बोले तो nine, nine minus one eight, तो योर आंसर इज एट। तो उम्मीद आ-, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। पहली स्टेप हमने क्या किया, रैशनलाइजेशन। सेकंड स्टेप हमने A plus B A minus B का फार्मूला लगाया, बोले तो A square minus B square. उसके बाद हमने माइनस से मल्टीप्लाई किया तो माइनस की चीज प्लस, प्लस की चीज माइनस। और उसके बाद देखा हमने कि सब चीज कैंसिल हो रही, सिर्फ ये रूट माइनस रूट वन और ये प्लस रूट एटी वन बच रहा है, ठीक है, क्योंकि हर एक चीज दो बार आ रही, one two, two three, three four, four five, five six, six seven, ऐसे करते करते एटी, एटी वन, बस एटी वन पे रुक रहे अपन। एटी वन वाली चीज डबल से नहीं आ रही और जो पहले वन आया था वो डबल से नहीं आ रहा, तो वो दोनों बच जाएँगे। तो root eighty one minus root one, तो रूट वन वन होता है और रूट एटी वन नाइन होता है, तो nine minus one eight is the answer. तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग गणित था Number System का, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और ये क्वेश्चन गेट एग्जाम में आया हुआ है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट गणित है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको समझा होगा। फिर ये भी क्वेश्चन मैंने स्टेटस पे रखा था, a number is greater than 75, ठीक है। क्या बोल रहा, क्वेश्चन को समझो और अपने मदर टंग में कन्वर्ट करो। सबसे पहला काम है क्वेश्चन समझो, एक बार पढ़ो, दो बार पढ़ो, तीन बार पढ़ो, मेरे को उम्मीद है कभी ना कभी आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। अंग्रेजी में है, थोड़ा सा समय लगेगा, आप लोगों की अंग्रेजी कमजोर होंगी मेरे जैसे। तो ये नंबर is greater than 75, मतलब 75 से बड़ा है, 75 से बड़ा है और 117 से छोटा है, मतलब उसकी रेंज है 76 से लेकर 116, मतलब 76 से 116 के बीच में वो नंबर है। इंग्लिश में जो लिखा है मैं आपको हिंदी में बता रहा हूँ दोस्तों, a number is greater than 75, 75 से बड़ा है, मतलब 76 हो सकता, 77 हो सकता, कितना बड़ा है, स्मॉलर देन 117, 117 से छोटा है, 75 से बड़ा है, 117 से छोटा है। तो अभी हम क्या करेंगे, समझो वो नंबर जो है वो एक्स है, ठीक है, मैं अज्यूम कर रहा कि वो नंबर जो है वो एक्स है, let x be the number, तो वो पचहत्तर से बड़ा है, सेवेंटी फाइव प्लस एक्स। और क्या बोल रहा वो? वो एक सौ सत्रह से छोटा है तो एक सौ सत्रह माइनस एक्स। तो y equal to seventy five plus x, y equal to एक सौ सत्रह माइनस एक्स। तो ये y की वैल्यू इसमें रख दो या ये y की वैल्यू इसमें रख दो। तो 117 माइनस एक्स, ये y की वैल्यू उठा के इसमें रख दिया, is equal to seventy five plus x. Mathematically solve कर रहे ये माइनस का x इधर आके प्लस x, तो x plus x, और ये पचहत्तर इधर चला जाएगा, तो 117 माइनस पचहत्तर, तो x plus x two x, एक सौ सत्रह में से पचहत्तर गए। देखिए 75 के बाद 10 जोड़ो, 85, 95, 105, 115, 40 और दो बयालीस, मेरे ख्याल से बयालीस आएगा, बयालीस। तो x is equal to हो गया 26। अब ये x की वैल्यू इधर रख दो या इधर रख दो, आपको y मिल जाएगा। तो y is equal to seventy five plus छब्बीस, सेवेंटी फाइव प्लस दस, eighty five, eighty five plus दस, नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव और छः, सेवेंटी फाइव, फोर्टी टू आया, सॉरी ये ट्वेंटी वन हो जाएगा, sorry forty two divide by two twenty one हो जाएगा, forty two divide by two, two one जा और टू टू जा, तो ट्वेंटी वन हो जाएगा। तो यहाँ पे ट्वेंटी वन ऐड करना है, ये नंबर है पचहत्तर प्लस एक्स, एक्स के जगह ट्वेंटी वन रख दो, eighty five, ninety five, ninety six, या फिर इसमें इक्कीस रख दो, एक गया एक सौ सोलह, एक सौ सोलह में बीस गए नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। तो हमने मैथमेटिकली सॉल्व किया, वो नंबर पचहत्तर से बड़ा है तो y equal to seventy five plus x, एक सौ सत्रह से छोटा है तो y equal to एक सौ सत्रह माइनस एक्स। ये दोनों y की वैल्यू इक्वेट कर दी, ये एक सौ सत्रह माइनस एक्स, ये y की इधर रख दी वैल्यू, ये माइनस का x equal to के इधर जाके प्लस, तो x plus x two x, ये पचहत्तर इधर आ जाएगा, एक सौ सत्रह माइनस पचहत्तर बयालीस, बयालीस को दो से डिवाइड किया तो इक्कीस आ गया, इक्कीस इधर x के जगह रख दो, seventy five plus twenty one ninety six हो जाएगा, या इधर रख दो तो भी नाइन्टी सिक्स, तो इसका आंसर नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। ये हो गई एक टेक्निक। दूसरी टेक्निक क्या है, तो आप डायरेक्ट एक सौ सत्रह माइनस पचहत्तर कर दो, ठीक है, डिवाइड बाय टू, एवरेज पचहत्तर से बड़ा है, एक सौ सत्रह से छोटा है, तो last value minus first value divide by two, तो ये आ जाएगा छब्बीस, सॉरी इक्कीस, एक सौ सत्रह में से पचहत्तर गए, ठीक है, तो आ जाएगा बयालीस, बयालीस दो बाय दो इक्कीस, तो वो नंबर इनके बीच में है, तो पचहत्तर प्लस इक्कीस जोड़ दो या एक सौ सत्रह में से इक्कीस घटा दो, तो आंसर नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। तो बहुत सारी ट्रिक से ये गणित सॉल्व होता है फ्रेंड।
मैंने आपको मैथ्स वाली ट्रिक बताई क्योंकि मैं मैथ्स वाला इंसान हूँ, तो मेरे को मैथ्स वाली चीजें ज्यादा पसंद आती है। ये भी एक ट्रिक है, इससे भी आप जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग देख रहे थे रिमाइंडर थ्योरम। रिमाइंडर थ्योरम में अभी भी बहुत लोगों को दिक्कत थी, ये मैंने होमवर्क को दिया था, ये एग्जाम्पल आने चाहिए थे। जिनको आ गए बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं उनके लिए बात कर रहा जिनको नहीं आया। Seven to the power nineteen plus two divide by six. मैंने बताया था पहली स्टेप आप सारी टर्म ओपन करो तो A by two plus B by two, तो seven to the power nineteen divide by six plus two by six. तो अब आप सेवन को सिक्स से डिवाइड करो, ठीक है, इधर तो कोई टेंशन नहीं, इधर रिमाइंडर टू ही आने वाला है। छह को टू से डिवाइड किया तो रिमाइंडर टू ही आएगा। <coughs> तो अगर आप सेवन को डिवाइड करेंगे सिक्स से तो सिक्स वन जा, तो रिमाइंडर आएगा वन। तो one to the power anything is one और वन प्लस टू थ्री, तो इसका रिमाइंडर आ गया थ्री, इसका आंसर थ्री हो जाएगा। तो अब ये गणित आने को ना आपको दूसरा गणित होमवर्क दिया था, three to the power ninety upon twenty eight, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था इस प्रकार के गणित में कि आपको डिनोमिनेटर के करीब का नंबर न्यूमरेटर में लाने का है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, डिनोमिनेटर का करीब का नंबर न्यूमरेटर में लाने का है। तो आपको पता है थ्री के टेबल में क्या आता, अट्ठाईस के करीब थ्री का टेबल आता होगा, three six nine twelve fifteen eighteen twenty one twenty four twenty seven. तो थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता है, तो अपन ऐसा इसको लिख सकते, लो आप indices A to the power M N को लिख सकते हैं A to the power M to the power N, three into thirty ninety जो था, ओके। तो ये सत्तावीस, फिर ये हो गया to the power thirty, three का क्यूब सत्तावीस हो गया। अब सत्तावीस को डिवाइड किया अट्ठाईस से तो रिमाइंडर आएगा माइनस वन, और माइनस वन का इवन पावर आता है प्लस वन, तो इसका रिमाइंडर आ गया प्लस वन। आया समझ में? सत्ताईस को अगर मैं अट्ठाईस से डिवाइड करूंगा तो अट्ठाईस वन जा, इसका रिमाइंडर आएगा माइनस वन, तो minus one to the power thirty, thirty बोले तो इवन नंबर है। मैंने बताया था माइनस वन का इवन पावर प्लस वन और माइनस वन का ऑड पावर माइनस वन। तो ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया। उसके बाद next two to the power पचहत्तर डिवाइड बाय फाइव। तो ज-, ऐसे जब भी पावर आती है तो डिनोमिनेटर है फाइव, उसके करीब का नंबर न्यूमरेटर में लाओ। तो टू के टेबल में क्या आएगा, फोर, टू स्क्वायर। तो इसको अपन लिख सकते हैं two square two into thirty seven, thirty seven का डबल होता है चौहत्तर, और ये into two divide by five, तो टू स्क्वायर हो जाएगा फोर। फोर को अगर आपने डिवाइड किया फाइव से तो रिमाइंडर आएगा माइनस वन, ठीक है, माइनस वन का odd power minus one, minus one का odd power minus one, minus one into two minus two, लेकिन रिमाइंडर निगेटिव नहीं आता, तो ये फाइव में से टू माइनस कर दो तो आंसर आएगा थ्री, तो रिमाइंडर आएगा प्लस थ्री। तो ये सब आपको मन में कैलकुलेशन करने हैं, मैं प्रेजेंटेशन से लिख नहीं रहा, मैं डायरेक्ट सॉल्व करके दिखा रहा। जो नंबर डिनोमिनेटर में है उससे सिमिलर नंबर न्यूमरेटर में लेके आओ, तो टू के टेबल में आएगा फोर, तो टू स्क्वायर फोर होता है, तो अपन ने इसको लो ऑफ इंडाइसेस से ब्रेक किया, a to the power m plus n, a to the power m, a to the power n. पचहत्तर को ब्रेक किया सेवेंटी फोर प्लस वन में, तो two to the power seventy four into two to the power one. अब सेवेंटी फोर को लिख सकते हैं टू इंटू थर्टी सेवन, तो टू स्क्वायर हो जाएगा four, four to the power thirty seven. अब फोर को अगर फाइव से डिवाइड किया तो फाइव वन जा फाइव, तो रिमाइंडर माइनस वन आ जाएगा। ये ऑड पावर है, माइनस वन का odd power minus one, minus one into two minus two, लेकिन रिमाइंडर निगेटिव नहीं रहता। मैंने बताया था हर, हर नंबर के दो, हर नंबर के दो रिमाइंडर रहेंगे, ठीक है। तो इसको फाइव में से माइनस टू किया तो प्लस थ्री अपने को पॉजिटिव रिमाइंडर मिल गया। ये ऑलरेडी बता चुका हूं, अब आप बोल नहीं सकते कि सर हमको नहीं मालूम है। अगर सेवनटीन को अगर आपने पांच से डिवाइड किया तो एक रिमाइंडर आएगा आपका, एक रिमाइंडर आएगा प्लस टू और एक रिमाइंडर आएगा माइनस थ्री। पूछ लेंगे कैसे, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो रिमाइंडर आ गया प्लस टू, और फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो माइनस थ्री रिमाइंडर आ जाएगा। तो ये चीजें अब आपको पता है, ये बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अगर आपने माइनस थ्री लिया तो five minus three plus two remainder आ जाएगा, five minus three plus two remainder आ जाएगा। तो ये अब चीजें आने को ना, ये गणित भी मैंने करके दिया, ये भी गणित आपको करके दिया, ये भी गणित आपको करके दिया। अब ये गणित आप ट्राई कीजिए, सेवन को फोर से डिवाइड कीजिए, ठीक है, वैसा भी कर सकते हैं, या फिर उसके करीब का नंबर आप लेके आइए। अगर आप सेवन को डिवाइड करेंगे फोर से तो रिमाइंडर थ्री आएगा, ठीक है। ये seven to the power five है, डिवाइड बाय फोर है, इसका तो आप ओरली भी कर सकते, ठीक है। तो सेवन को अगर फोर से डिवाइड किया तो फोर टू जा एट, ठीक है, तो ये रिमाइंडर आएगा माइनस वन, माइनस वन का ऑड पावर माइनस वन, तो रिमाइंडर का आंसर निगेटिव नहीं रहता, तो four minus one three, answer is three, orally हो गया। देखिए सेवन को अगर आप फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर टू जा एट, रिमाइंडर माइनस वन। अगर पॉजिटिव वाला लेंगे वो भी ले सकते हैं आप, फोर वन जा फोर, तो उससे रिमाइंडर प्लस थ्री आएगा, ठीक है। तो फोर माइनस वन तो प्लस थ्री जो होता ना, तो माइनस वन का odd power minus one, four minus one plus three, तो इसका रिमाइंडर का आंसर प्लस थ्री आ जाएगा। तो ये भी गणित आपको रन करके दे दिया। अब ये दो गणित आपको होमवर्क है, पांच सौ सत्रह टू दी पावर पांच सौ सत्रह डिवाइड बाय पांच, ठीक है। और उसके बाद Two two four three to the power one sixty five divide by five. ये दो गणित आपको रन करने के फ्रेंड, ये दो गणित आपके लिए मैंने होमवर्क को रखे। अगर ये दो गणित के आंसर आपने सही दे दिए तो मैं समझ जाऊंगा कि आपको रिमाइंडर थ्योरम समझ में आ गया, ठीक है। लास्ट Video Lecture में भी बहुत सारे गणित लिए थे रिमाइंडर थ्योरम पे, अभी भी मैंने एक दो तीन चार गणित आपको रन करके दिए, दो गणित मैंने आपके कोशिश के लिए रखे। रिमाइंडर थ्योरम पे गेट में बहुत बार क्वेश्चनिंग हुई हुई है, कंपनी के एग्जाम में भी बहुत बार क्वेश्चनिंग हुई हुई है, इवन कैट वगैरह एग्जाम में भी क्वेश्चनिंग हुई है। तो रिमाइंडर थ्योरम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है Number System का, unit digit value, remainder theorem, ये डायमंड टॉपिक गिने जाते हैं फ्रेंड्स, तो ये आपको आना ही चाहिए। तो आज हमने बहुत सारे नए नए गणित देखे, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। वीडियो बहुत पसंद आई होगी तो लाइक कीजिए फ्रेंड, मोटिवेशन बढ़ाइए ताकि मैं ऐसे बाप बाप प्रॉब्लम आपके लिए लेके आऊँ, ठीक है। आपको भी नॉलेज मिलेगा सीखने के लिए और ऐसे बहुत सारे गणित हम कवर करेंगे। Thank you friends, आज के लिए इतना काफी है।